हलो नमस्कार जैस्रीयोम बनना साके दोस्तों कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ पहले की तरफ भातार ही हों गया मैं आपके अपनी निशा एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल श्री बालिनात होम्स में तो दोस्तों आज हम ह है 133 गश के प्लोट पर बनी बहुत ही प्यारी सी प्रापिटी की तरफ और में कालवार रूट से डिस्टेंस की बात करेंगे तो मात्र मात्र 300 मिटरे की दूरी पर अपने को मिल जाता है अपना 133 गश के प्लोट पर बना बहुत ही प्यारा सा घर और ऐलिवेशन की बात कर तो ये देखि जराब, बहुती खुब्सुरेत, बहुती प्यारा ऐलिवेशन दिया गया है अपने घर का, बहुती प्यारी डिजाइन रखी गई है दोस्तों, एड इसे के साथ में रेलिंग भी बहुती जादा प्यारी लग रहे, क्याने का मतलब ये है कि इस डिजाइन के सा जो color combination रखा गया है वो तो लगा दिता है इस घर के elevation में चार चान बहुत ही प्यारी theme दी गई है दोस्तों मीन कालवार रोड से distance भी बहुत ही ज़्यादा कम है और इसी के साथ में 133 गर्ष के plot पर बनाया गया है species अपने को Porsche area मिल जाता है देख पार है easily यहाँ पर आ जाएगी अपनी दो car और इसी के साथ देख पार है काफी अच्छी height तक side wall पर tile work करके अपने को दिया गया है double entry के साथ अपने को अपना यह घर मिल जाता है दोस्तों यहाँ पर अपना water tank का provision आ जाता है stairs अपने को बाहर से दी गई है stairs के नीचे motor के लिए काफी अच्छा space रखा गया है और यहाँ से जाएंगे हम first floor पे अभी हम देख लेते हैं अपना ground floor आ जाएए और दोस्तों यहाँ से अभी हमाज चुके हैं अपने living area की तरफ species अपने को अपना living area मिल जाता है बहुत ही प्यारी wall अपने को दी गई है बहुत ही प्यारा ceiling में प्यारा work करके दिया गया है और यह तरफ अपना LED पैनल आशाता है जिस पर proper golden work अपने को करके दिया गया है दोस्तों यह तरफ अपना waste basin area है यह भी spacious है काफी प्यारे tile work के साथ इस तरफ अपना common washroom है दोस्तों वाश्रूम में बहुत ही अच्छी tile का use किया गया है बहुत ही अच्छा space दिया गया है और यह आशाता है अपना gas room spacious है यह भी यहाँ पर भी side wall बहुत ही प्यारी दी गई है इस तरफ वाट्रोप मिल जाती है separate entry है और आपकी एक window भी दी गई है और इस तरफ काफी अच्छे self भी दिये गया है तो दोस्तों इसी के साथ यह था अपना gas room इसी के साथ में अपनों को मंदिर के लिए भी काफी अच्छा space मिल जाता है अपने इस घर में यहाँ पर देख पा रहे है काफी अच्छा space दिया गया अपने मंदिर के लिए proper wooden work कि दिया गया है काफी अच्छी lighting आशाती है spacious अपना kitchen है बहुत ही प्यारा tile work करके दिया गया है L-shape के साथ यह मिल जाता है easily आप खाना बना पाएंगे और यह है अपना second bedroom इसका space भी अच्छा मिल जाता है दोस्तों and इसी के साथ में इस bedroom में भी आपका attached washroom दिया गया है washroom का space भी अच्छा है और इसी के साथ wardrobe भी आशाती है अपनी wooden work के साथ और ventilated area भी अपने को मिल जाता है जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों इस तरफ ना backyard space आशाता है तो इसी के साथ यह है अपना ground floor आजाए चलते हैं अपना first floor पे देखते हैं अपना third and fourth bedroom आजाएंगे दोस रहेगा काफी अच्छे tile work के साथ और इसी के just opposite है अपना third bedroom easily आप rent out कर पाएंगे दोस्तों इसे इस तरफ common washroom भी दिया गया है दोस्तों इस तरफ वाश्रूम आजाता है अपना और यह है अपना third bedroom spacious है यह भी इसने भी wardrobe मिल जाती है और इसी के साथ attached balcony भी रहने वाली है और इसी के साथ यह हो जाता है अपना 133 गश के floor पर बना बहुत ही प्यारा साथ 3BHK house वो भी double kitchen के साथ बात करेंगे front size के 20 के front के साथ 60 की depth के साथ अपना यह घर बना हुआ है में कालवार रोट से 3 समिटर की तूरी पर बात करेंगे इसके price की तो दोस्तों मातर पीशे 30 लाग में अपने को मिल जाता है यह प्यारा सा घर जो के जेड़ी अप्रूब है अधिक शानकरी के लिए आप दिये गए नंबर पर निशा को कॉल करें मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए थैंक्यू सो मत जाहिं जाय बारत